आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया refer to the table and answer the given questions. उसके बाद हमें नोट गिवन है books were equally distributed among the distributors of respective printing companies. हर एक कंपनीज के जो डिस्ट्रीब्यूटर्स थे उनमें इक्वल बुक्स डिस्ट्रीब्यूट करी गई थी। अगर बात करें प्रिंटिंग कंपनीज की तो देखो हमारे पास नेम ऑफ प्रिंटिंग कंपनी हमें टेबल में गिवन है A B C D and E. Number of books printed भी हमें गिवन है और percentage of books printed distributed among distributors भी हमें गिवन है। उसके बाद number of books received by each distributor, हर एक डिस्ट्रीब्यूटर को कितनी बुक्स मिली वो भी हमें गिवन है। क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है the number of distributors of company E is what percent more, वो कितना परसेंट ज्यादा है then that of company C, company C के डिस्ट्रीब्यूटर से। तो देखो हमें number of distributor find out करना है कंपनी ई के लिए और कंपनी सी के लिए। हमें पता है कि जो बुक्स डिस्ट्रीब्यूट हुई है उनका भी नंबर पता है, टोटल नंबर जो है बुक्स का ई कंपनी और सी कंपनी के लिए। उसके बाद हमें सी और ई के एक डिस्ट्रीब्यूटर को जो बुक्स मिली उसका भी नंबर पता है, तो हम फाइंड आउट कर लेंगे नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर कितने हैं। तो देखो दो कंपनीज की हम बात करेंगे, एक तो ई कंपनी की बात करेंगे, एक हम सी कंपनी की, की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम नंबर ऑफ बुक्स डिस्ट्रीब्यूटेड की बात कर लेते हैं। नंबर ऑफ बुक्स डिस्ट्रीब्यूटेड, तो जो बुक्स जो है वो कितनी डिस्ट्रीब्यूट हुई उनकी बात करें तो ई कंपनी में देखो टोटल 4500 प्रिंट हुई थी, उसमें से 70% डिस्ट्रीब्यूट हुई थी, तो हम कह सकते हैं कि 4500 का 70%। और सी कंपनी के लिए बात करें तो 3800 का 75% डिस्ट्रीब्यूट हुई थी, प्रिंट हुई थी 3800, उसका 75 उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर दी थी डिस्ट्रीब्यूटर्स में। तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट कर दी हमने, यहाँ पर भी दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट कर दी। 45 इंटू सेवेंटी करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, 3150 आएगा। तो नंबर ऑफ बुक्स डिस्ट्रीब्यूटेड कितनी आ गई, 3150। यहाँ पर 38 इंटू सेवेंटी फाइव करेंगे तो 2850 आएगा। 2850 number of books distributed by company C आ गई। अब देखो number of book received by each distributor, हर एक डिस्ट्रीब्यूटर को कितनी बुक्स मिली उसकी बात कर लेते हैं। Books received by each distributor, distributor is equal to, देखो हमें नंबर गिवन है क्वेश्चन में ही दी, दिया गया है, देखो टेबल में हमें 190 जो है सी को, सी के डिस्ट्रीब्यूटर को मिली हर एक डिस्ट्रीब्यूटर को, और 150 जो है ई के डिस्ट्रीब्यूटर को मिली। हमें number of distributor find out करना है, तो नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर्स हमारे पास कितना आ जाएगा, देखो number of distributor is equal to वो कितना हो जाएगा, देखो टोटल 3150 डिस्ट्रीब्यूट हुई है और एक डिस्ट्रीब्यूटर को 150 मिली है, तो नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर कितना हो जाएगा हमारे पास, यहाँ से हम कह सकते हैं कि 3150 डिवाइड बाय एक को जो मिली उससे डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर आ जाएगा हमारे पास। सेम ऐसे यहाँ पर 2850 डिवाइड बाय एक को जो मिली नंबर ऑफ बुक्स वो उससे डिवाइड कर देंगे, नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि 0 से 0 कैंसिल आउट कर दिया हमने, 0 से 0। अगर 15 से काटते तो देखो 15 टू ज़ा थर्टी, एक बच गया तो 1 टाइम चला गया, तो नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर 21 आ गया यहाँ पर। तो यहाँ बात करें 19 से 1 टाइम चला गया, 19 वन जा 19, उसके बाद 9 बच गया हमारे पास, 9 और 5 है तो 19 5 जा 95 होता है। तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर कितने आ गए, 15 आ गए। अब हमसे पूछा गया कि जो कंपनी ई में जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो कितने ज्यादा है Company C के डिस्ट्रीब्यूटर से। तो देखो यहाँ पर 21 डिस्ट्रीब्यूटर है, यहाँ पर 51 डिस्ट्रीब्यूटर है। तो मोर डिस्ट्रीब्यूटर की बात कर लेते हैं, more distributor in E is equal to 21 minus 15 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 6 डिस्ट्रीब्यूटर जो है वो ज्यादा है हमारे पास। तो इसका परसेंटेज हमें फाइंड आउट करना मोर कि कितना परसेंट ज्यादा है। तो देखो 6 ज्यादा है और किसके रिस्पेक्ट में, सी कंपनी के रिस्पेक्ट में। सी में कितने हैं, 15 है। 15 से डिवाइड करते हैं, जिससे, जिसके रिस्पेक्ट में फाइंड आउट करना उसे डिवाइड करते हैं, multiply by 100 is equal to देखो कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय 100 परसेंटेज के लिए किया हमने, 3 से काटेंगे 6 को 2 टाइम्स चला गया, 3 से 15 को 5 टाइम्स, 5 से 100 को काट देंगे 20 टाइम, 20 इंटू 2 कितना आ गया, 40%। तो 40 जो है हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि परसेंटेज हमसे पूछा गया तो कितना परसेंट आ गया, 40 आ गया। अब देखो 40 जो हमें फोर्थ ऑप्शन में गिवन है, so option 4 will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।